करेंगे फ्लॉपी डिक्स रीडर की कैसा इसका मेकैनिजम लोमाइं चलिए इसको को ओपन करके डेखेंगे इसका मेकैनिजम कैसा है जो की पुराने टाइम्स में यूज किया जाथा था अब टू टू थाउजन फाइए इसका देखे यह स्ट्रक्चर तो काफी कॉंपलेक्स तो नहीं है अब इसका ओपन कर लिया मैंने बोड के साथ अभी जो मोटर है इसका BLDC मोटर है इसको आज के जमाने के हिसाब से कि उस जमाने का मोटर आईसा था इतना बड़ा राइमेटर था उसके रोटर का देख सकते आप और उसके पाज़ो में उसका ड्राइवर आईसी है मिट्सुभीशी का जो कि इसके जो फेस कांट्रोल है उस आईसे से ड्राइविंग होता है तो खापी अमेजिंग है BLDC मोटर देखने में और उसके साइड में एक कोईल फीडबैक के तौर पर कोईल इंड़क्टर दिया ह है में भी फीडबैक सिस्टम में ही है और बटन सेंसर इसको सेपरेट करने के बाद और गॉर से देखेंगे तो यहां पर एक मैंगनेट डिखाई देरा मतलब इस कॉल के सामने से जब वो मैंगनेट क्रोंगा तो कोई फीडबैक सिगनल उसाइसी में जाएंगा इसका रोट का स्टैर है इक मुद्ध कंप्लेक सफिदिगां ओर यहां पर तीन सेंसर देखें ग लाग के जोल और इसके इस लिए तीन पर ज commercial लोड़ एक शंक हरा है तक दरफाक स धूर उफिज अब जिसमें सारा data decode होके जाएंगा, जो main ICA इसका, जैसे ये main ICA होता, और ये जो चोटा ICA, इस driver ICA इस चोटी motor का, जो servo motor है, जो x-axis में up and down driver करके, तो इसका mean principle जो है, इस property इसका, वो तेखते हैं कैसा principle है, जैसे cd drive में होता है, जो light पर depend है, laser light वगरे पर, लेकिन इसका में, अपने को, electromagnetism based दिख रहा है, क्योंकि इसमें coil use की गई है, एकदम जो disk के पास है, coil use की गई है, मतलब, magnetism इसमें से transmit होंगा, और इसमें से receive होंगा, ऐसा पूस तो भी, तो इसका principle ही है, magnetism, इस servo motor है, और servo motor का कही है, तो बहुत ही simple servo है है, जो tray को आगे पीछे करने में यूज किये जाती है, तो इसको निकार लेंगे, पुरा total disassemble हो गया है, प्रिंट्स मेरा next video CD driver को disassembly पे रहेंगा, तो उसके लिए आपको subscribe कीजिए, चैनल को और bell icon को enable कर दीजिए, latest video को update से जुरे देने के लिए,